Hello and welcome back to my YouTube channel. मैं हूं अमन, आप देख रहे हैं बाइक Muters. इंडोनेशिया से जो सामान आना था वो जो है आ चुका था, 4 दिन हो गए आए हुए। और मैं देख रहा था कि किस तरीके का जो है थोड़ा प्रोडक्ट है और मैंने इंस्टॉलेशन कर दिया ऑलरेडी। आप आगे वीडियो में देखेंगे कैसे जो है इंस्टॉलेशन हुई है उस चीज की और कितना अच्छा प्रोडक्ट है और कितना नहीं है, धीरे धीरे वीडियो में जान जाएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अभी तक तो जब तक नहीं लगा है मैं कुछ ज्यादा ही जो है इससे सेटिस्फाइड हूँ, क्योंकि वेट है प्रोडक्ट में, उसके बाद प्रोडक्ट की क्वालिटी बहुत अच्छी है। रोलर के अंदर बेयरिंग चाहिए थी, जैसा कि मैंने अपनी वीडियो में बोला था, वो भी है इसके अंदर। तो प्रोडक्ट देखेंगे, अच्छा सा रिव्यू करते हैं और जानते हैं प्रोडक्ट कैसा है। उसके अलावा मैंने 2 वीडियोस बनाई थी, एक chain tensioner जो चाइनीज वाला आता है 150 रुपए का, उसकी यहाँ ऊपर आई बटन में आ रहा होगा तो आई बटन से देख लेना। चाइनीज chain tensioner 150 का करोलबाग की मार्केट में जो मिलता है या फिर आपको ऑनलाइन मिलता है उसका। फिर मैंने एक ऑनरशिप रिव्यू बनाया था जिसमें मैंने कहा था not to buy chain tensioner, don't buy chain tensioner. उसमें मैंने अपने मेजर जो है पॉइंट्स बताए थे कि क्यों नहीं लेना है। तो मेजर पॉइंट मेरा तो सिर्फ एक ही था कि इसके अंदर बेयरिंग नहीं है और चेन के साथ बहुत ज्यादा जो है ये आवाज करता है और स्प्रिंग के अंदर दम बिल्कुल नहीं है। तो ये दोनों चीजें इसकी बहुत अच्छी है। तो उसका भी आई बटन में लिंक आ रहा होगा, जो मैंने दोनों वीडियो ऑलरेडी बना रखी है, तो वो देख लेना आप इसके बाद। और मैं अभी आपको बताता हूँ कि इसके अंदर chain tensioner के अंदर से क्या क्या फायदा होता है लगाने के बाद और क्या क्या आपको जो है नुकसान झेलने पड़ सकते हैं अगर आपका chain tensioner एक अच्छी क्वालिटी का नहीं है तो। इस तरीके के बॉक्स में मेरे को 2 chain tensioner मिले हैं, जो कि एक मेरे हाथ के साइज का है, बट इसका जो वेट है, वेट थोड़ा सा ज़्यादा है, फील होता है, मतलब ज़्यादा ही है वेट। तो दोनों chain tensioner मैं एक बार निकाल के दिखाता हूँ। ऑलरेडी पैकेट जो है मैंने फाड़ दिया है यहाँ से। तो पैकिंग आप बोलोगे कि यार कुछ खास है नहीं, क्योंकि यार ये जो है एक लोकली असेंबल्ड chain tensioner है जो कि एक बंदे ने पर्सनली अपने बाइक के यूज़ के लिए बनाया था, क्योंकि उसको मार्केट में कोई अच्छा chain tensioner नहीं मिल रहा था, तो उस हिसाब से बनाई। ये SCT जो आप देख पा रहे हैं ये ब्रांड है, अभी इसके बारे में बात करेंगे। तो एक chain tensioner ये रहा, एक chain tensioner ये रहा। जैसा कि मैंने बताया, ये जो chain tensioner बंदे ने अपने यूज़ के लिए डिज़ाइन किया था, क्योंकि मार्केट में कोई अच्छा chain tensioner बंदे को मिला नहीं था। वैसे इंडोनेशिया में एक बंदा है, उस बंदे ने जो है ये chain tensioner डिज़ाइन किया है अपने यूज़ के लिए। और जब कोई बंदा अपने लिए कोई काम करता है ना, तो यार पूरे दिल से करता है, और वो चीज़ आपको दिखेगी यहाँ पे। जैसे कि अंदर एक बेयरिंग लगी हुई है, ये जो रोलर है ये एडजस्टेबल है, आगे पीछे हो सकता है आपके चेन के अकॉर्डिंग। जैसे कि ये ऐसे लगेगा, ये आपके स्विंग आर्म का जो नट आता है टायर का, ये उसके अंदर लग जाएगा जाकर, और ये ऐसे खींच के बिल्कुल इस तरीके से लगेगा। तो आपकी जो चेन है वो 90 डिग्रीज पे आनी चाहिए, बिल्कुल रोलर के ऊपर, जैसा कि अभी मैं आपको फिटिंग के अंदर जो है समझाऊंगा। उसके बाद ये जो हमारा उसमें नट में लग जाएगा, जो स्विंग आर्म का नट है, ये स्प्रिंग है, नॉर्मल स्प्रिंग नहीं है जैसा चाइनीज़ में मिलता है, ये यू शेप्ड स्प्रिंग है, ये दूसरी वाली स्प्रिंग है, और ये जो है काफ़ी हार्ड होती है, मतलब हार्ड मतलब बहुत ज़्यादा जो है हार्ड होती है। अभी मैं आपको जब चेन ये खींचेगा तभी पता चलेगा कि कितना जो है अच्छे तरीके से ये वर्क कर रहा है। और उसके अलावा मैं आपको दिखाता हूँ इसका ओवरव्यू। जैसे कि यहाँ हमको SCT brand लिखा हुआ मिलता है, क्योंकि ये चीज़ ऐसे खुल जाएगी तो चेन के ऊपर हमको दिखेगा, चेन के सामने SCT brand लिखा हुआ, जो कि ब्रांड है। बात करते हैं इसके प्राइसिंग की, तो इसके प्राइस इंडिया के अंदर है $27।
chain tensioner fit करने का स्टेप नंबर 1 है, चेन जो है पूरी क्लीन करनी है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ये गंदा हो चुका है क्योंकि चेन साफ़ हो चुकी है। दूसरा स्टेप है इसकी अलाइनमेंट चेक करनी है, ये वाली जो अलाइनमेंट होती है डंडी वाली, और ये वाला नट जो है खोल के हमको निकालना है, जैसा कि निकल रहा है। ये जो मेन टायर का नट होता है इसको निकालना पड़ेगा। ये जो है नट निकल चुका है, ये रहा नट। अब इसको इसके अंदर डालना है, डाल दो। अब जो बेयरिंग यहाँ से निकली थी ये वाली बेयरिंग डाल देनी है वापस। अब ये वाले नट को वापस डालना है। बस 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 बस, रोक दो रोक दो, रोक के और नीचे दबाओ, बस ठीक है। अब जिस एंगल तक आपको हमको लेकर जाना है उस एंगल तक इसको आगे या पीछे कर लेना है, दबाओ, नट टाइट कर देना उस तरफ से। इसकी अलाइनमेंट चेक कैसे करोगे? अलाइनमेंट भी तो चेक करो ये वाली।
अब ये वाला जो नट है ये एडजस्ट करना है। अब ये हमको देखना है कि ये कितनी आगे तक इसको लेकर जाना है। तो जहाँ पर स्प्रिंग की जो बिल्कुल है सही स्प्रिंग एडजस्ट हो जाएगा वहाँ पर टाइट करेंगे इसको। तो मैं यहाँ करने की सोच रहा हूँ, इसको यहाँ टाइट करते हैं। ये पीछे नट है इसके दो।
फोटो आना चाहिए मेरे।
फोटो अभी जब काम कर दोगे उसके बाद लेंगे ना, काम तो करो पहले।
ये टाइट होगा ये।
हाँ पीछे नट है उसके दो, लेकिन इसको यहाँ यहीं टाइट करो ऐसे ही। हो रहा है, पाना लगाओ उसमें भी इसमें भी, फिर होएगी।
ये तो करो आगे पीछे, यहीं भी सही है।
है नहीं, यहाँ यहाँ
और चैन की वजह से वर्किंग।
देना, रेस दो और तेज देना, बस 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 बस। तो यार chain tensioner मैंने लगवा ली, अब मैं जा रहा हूँ वापस अपने घर की तरफ। तो अभी रास्ता थोड़ा सा ट्रैफिक है, बट देखते हैं शायद बाइक को मैं खींच पाऊँ 70-80 तक, जहाँ तक मैं खींच सकता हूँ इस ट्रैफिक के अंदर, ताकि थोड़ा सा जो है आइडिया मिल जाए आपको कि chain tensioner की आवाज़ आ रही है नहीं आ रही। बाकी अभी जो लास्ट क्लिप आप देख चुके हो ऑलरेडी, मतलब जो मैंने अभी रिकॉर्ड करी थी, तो उसके अंदर मैंने अपनी बाइक को 7 RPM तक पुश किया था। 7वें RPM पे मेरी बाइक 5th gear पे ऑलमोस्ट 80-85 की स्पीड में रहती है। अभी आप देख लेना मीटर पे मैं दोबारा अपनी बाइक को पुश कर रहा हूँ, तो आपको आइडिया लग गया होगा कि chain tensioner की आवाज़ नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी इंजन की आवाज़, उसके बाद साइलेंसर की आवाज़, उसके बाद chain tensioner की आवाज़, तो chain tensioner में आवाज़ नहीं है। बस एक ही चीज़ की वजह से नहीं है, क्योंकि उसके अंदर एक बेयरिंग लगी हुई है और चेन का जो रोलर है, टेंशनर का जो रोलर है वो रबड़ का है। बाकी chain tensioner के साथ क्या है यार, रोलर जो है वो प्लास्टिक का दे देते हैं और प्लास्टिक का रोलर जो है घिस जाता है, उसके बाद चेन के साथ घड़घड़ घड़घड़ आवाज़ करता है। बट इसके अंदर ऐसा नहीं था, जैसा कि आपने देखा भी वीडियो के अंदर। और बाकी मैं पुश करता हूँ। आज की वीडियो के लिए बस इतना ही था। चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऑनरशिप रिव्यू के लिए, और मैं कोशिश करूँगा कि ऐसे ही वीडियोज़ अच्छे अच्छे आपके लिए लाता रहूँ।